125 cc segment one of the fastest growing segment in motorcycle but इसमें कौन सी कंपनी है नंबर वन की पोजीशन पे? मतलब 125 CC कैटेगरी में किस कंपनी के सबसे ज़्यादा मोटरसाइकिल सेल हो रही है, कौन सी कंपनी का मोटरसाइकिल डिग्रोथ पे चल रहा है और किस कंपनी ने एंट्री की है 125 CC में और उसके कितने नंबर्स हो रहे हैं, ये सारी चीज़ें मैं वीडियो में बताने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, आइए जानते हैं 125 CC के बारे में किसकी कितनी सेल फिगर निकल के सामने आ रही है। जब से B S six bikes launch हुई हैं उसके बाद से प्राइजेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं और प्राइजेस बढ़ने की वजह से जो 150 CC, 160 CC की बाइक के प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर गए हैं। तो लोगों की थिंकिंग आज भी वही है कि लगभग एक लाख रुपए खर्च करके वो एक बेहतरीन बाइक यानी एक पावरफुल बाइक परचेज कर सके। लेकिन क्या है, जब से 160 और 150 के प्राइसेस बढ़े हैं, लोग 125 CC की ओर शिफ्ट हो रहे हैं। तो नंबर वन की पोजीशन पे होंडा का सीबी शाइन आ जाता है। एसपी और सीबी शाइन दोनों ही इसमें आ जाते हैं। 83,622 यूनिट नवंबर 2021 में सेल हुआ है। वहीं प्रीवियस ईयर के मुकाबले लगभग में 11.43 परसेंट के साथ में डी ग्रोथ पे रहा है। तो एक बड़ा यहाँ पर लॉस हम कह सकते हैं होंडा की सीबी शाइन को। हालांकि सीबी शाइन नंबर वन की पोजीशन पे बना हुआ है। वही दोस्तों सेकंड पोजीशन पे आ जाती है बजाज की पल्सर। पल्सर 125 भी जब से लॉन्च हुई है तब से 150 CC की सेल कम पड़ी है और एक लगातार ग्रोथ हो रही थी। लेकिन क्या है, कोविड के बाद से कई मोटरसाइकिल डी ग्रोथ पे जा रही है, उसमें बजाज पल्सर भी शामिल है। 42,311 यूनिट नवंबर 2021 में सेल हुआ है। प्रीवियस ईयर के मुकाबले लगभग में 14,000 के आसपास यूनिट कम सेल हुए हैं। प्रीवियस ईयर सेल हुआ था 56,549 यूनिट। इसके अलावा दोस्तों थर्ड पोजीशन पे आ जाती है हीरो की ग्लैमर और हीरो ग्लैमर सेल हुई है 21,901 यूनिट। ग्लैमर में कंपनी ने लगातार कुछ ना कुछ बदलाव किए हैं, कुछ एडवांस बनाया है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का भी फीचर कंपनी ने दिया है, लेकिन फिर भी इसको डीग्रोथ से कोई नहीं रोक सका है। डीग्रोथ का सामना करना पड़ा है। प्रीवियस ईयर सेल हुई थी 39,899 यूनिट, तो लगभग में 45.11 परसेंट के साथ में डी ग्रोथ पे रहा है हीरो का ग्लैमर। दोस्तों वहीं फोर्थ पोजीशन पे आ जाता है हीरो का super Splendor. Super Splendor 12,299 unit sale हुआ है नवंबर 2021 में। वहीं प्रीवियस ईयर सेल हुआ था 50,499 यूनिट। तो एक बड़े लॉस का सामना करना पड़ा है हीरो के सुपर स्प्लेंडर को। लगभग में हम ये कह सकते हैं कि 38,000 यूनिट के आसपास कम सेल हुआ है, जो कि एक बहुत बड़े नंबर हो जाते हैं। वहीं दोस्तों इसके बाद आ जाता है टीवीएस का रेडर, जो कि अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है और 10,040 यूनिट सेल हुआ है। यहाँ पर टीवीएस के साथ में यह है कि सेमीकंडक्टर की सप्लाई की वजह से प्रॉपर इसका प्रोडक्शन नहीं कर पा रही है। वहीं दोस्तों इसके बाद केटीएम की बाइक्स आ जाती हैं। केटीएम और ड्यूक जो 125 CC की बाइक्स बनाता है, ये आ जाता है 929 यूनिट सेल हुआ है। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो 1,71,102 यूनिट इंडिया में सेल हुआ है 125 CC सेगमेंट की बाइक्स नवंबर 2021 में।
वही प्रीवियस ईयर सेल हुआ था two lakh forty two thousand six hundred seventy six unit. तो यहाँ पर लगभग में 29.49 परसेंट के साथ में 125 CC सेगमेंट डीग्रोथ पे रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आप जरूर हमें कमेंट बॉक्स में जाके बताइए। इसके अलावा आप लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट के लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं, motorbuddy dot co dot in हमारी वेबसाइट का एड्रेस है, और आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, motorbuddy हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।